नमस्कार, मेरा नाम है मान, INBCN news में आप सभी का स्वागत करता हूं। आज मेरे साथ विदर्भ नाग चैम्बर के अध्यक्ष अश्विन जी मेहाडिया यहाँ पर मौजूद है।
नमस्कार।
पहले तो आपका INBCN news में स्वागत है।
नमस्कार।
सबसे बड़ी बात, सवालों का सिलसिला शुरू करने से पहले कुछ दिन पहले नितिन जी राउत ने एक बहुत बड़ा स्टेटमेंट दिया कि अब nagpur शहर को जरूरत है कड़क लॉकडाउन की। इसमें आपके क्या विचार
जब माननीय राउत साहब ने ये स्टेटमेंट दिया, डॉक्टर नितिन राउत जो हमारे पालक मंत्री उन्होंने स्टेटमेंट दिया, उस दिन nagpur शहर में दस केस आए थे, उसके अगले दिन तेरह केस आए। लेकिन जब ये केसेस की समीक्षा की गई तो ऐसा पाया गया जिस दिन अगले दिन बारह केस आए, तो जो बारह केस थे वो चार एक ही परिवार के थे और जो दूसरे चार थे वो आउट ऑफ nagpur डिस्ट्रिक्ट के थे और कुछ चार लोग थे जो nagpur रूरल के थे, वो एक ही सोसाइटी में दो दो फैमिली फैमिली के दो दो लोग पॉजिटिव हुए, तो ये स्प्रेडेड नहीं थे। और कल जैसे हमने देखे nagpur शहर में ग्यारह केस आए, तो एक पर्टिकुलरली कोई एजुकेशन इंस्टीट्यूट से दस ग्यारह डॉक्टर्स वहाँ पॉजिटिव पाए गए हैं। तो ये ऐसा नहीं है कि बहुत स्प्रेड है। और आज हम देख रहे हैं जो आठ तारीख को, तो आठ तारीख को nagpur शहर में छह केस है, जिसमें से दो nagpur शहर के हैं, दो nagpur रूरल के हैं और दो nagpur आउट ऑफ डिस्ट्रिक्ट के हैं। तो मेरे को अभी लगता नहीं है कि इसमें कोई चिंताजनक बात है। जो फर्स्ट अनलॉक हुआ था उससे सेकंड जब वेव आई, उस बीच nagpur शहर का अगर आप पूरे डेटा देखेंगे, हमारे पास डेटाज है, आप देखेंगे तो डेढ़ सौ से लेके सवा चार सौ साढ़े चार सौ तक केसेस डेली आ रहे थे। और जो एक्टिव पेशेंट की संख्या थी, वो जो संख्या थी वो थी तीन हजार से लेके छह हजार के बीच में। वो स्थिति आज नहीं है। हमारे पालक मंत्री जरूर हमारी चिंता करते हैं, हमारी जनता की चिंता करते हैं, लेकिन साथ साथ व्यापार की भी चिंता करना पड़ेगा, अर्थव्यवस्था की भी चिंता करना पड़ेगा। मेरे को इतना ही उनके बारे में ये कहना है।
हैं? हमने एक बात नोटिस की है कि जो पिछले तीन दिन से केसेस आए हैं कोविड पेशेंट के, वो पिछले बीस दिन जो कोविड पेशेंट थे उनको बराबरी का टक्कर दे रहे थे। क्या हमको इंतजार करना पड़ेगा कि एक दिन में साठ पेशेंट मिले, सत्तर पेशेंट मिले या मौतें ज्यादा हो? क्या व्यापारी संगठन उस दिन का इंतजार कर रहा है?
ऐसा व्यापारी संगठन कभी नहीं चाहेगा। हमारा भी शहर nagpur है और हम भी यही शहर के हैं और यहाँ के लोग भी हमारे हैं। हमारा ऐसा कभी मानना नहीं है और ऐसा कभी सोचना नहीं है। लेकिन जो पर्टिकुलर गवर्नमेंट के दिशा निर्देश है, जो महाराष्ट्र सरकार द्वारा जो चार जून को एक पांच लेवल का फॉर्मूले का ऑर्डर आया था, जिसमें ऑटो मोड सब चल रहा था, कब अनलॉक होगा, कितनी संख्या पे जो उसमें दिया था पॉजिटिविटी रेट, अगर मैं हज़ार टेस्टिंग कर रहा हूँ और उस हज़ार टेस्टिंग में पाँच परसेंट के ऊपर अगर लोग पॉजिटिविटी आ रही है तो लेवल टू में चले जाएगा। ये गवर्नमेंट का अपना फॉर्मूला था, हम वो फॉर्मूले का हमने स्वागत भी करा था। हम चाहते हैं कि वापस से वो फॉर्मूला लागू कर दिया जाए जो साइंटिफिक फॉर्मूला है, जो गवर्नमेंट में बैठे हुए जो लोग हैं उनने वो तय करा था। हम कभी नहीं चाहेंगे कि पचास केस पे लॉकडाउन कर दो, सौ केस पे लॉकडाउन कर दो, ये हमारा बोलना नहीं। हमारा बोलना है कि जो गवर्नमेंट ने स्पेसिफिक फार्मूला दिया है, क्योंकि प्रधानमंत्री जी भी कहा है कि जान भी जान भी और हमको इसके साथ अभी रहना है। जरूर वैक्सीनेशन हमारा स्लो हुआ, लेकिन मैं देख रहा अगस्त महीने से हमारा वैक्सीनेशन बहुत ज़्यादा फास्ट हुआ है। लेकिन क्योंकि जो एक कोविशील्ड वैक्सीन है वही सबसे ज़्यादा अवेलेबल हो रही है और वो जो वैक्सीन लोग लगा रहे हैं उसको तिरासी डेज का लॉकिंग है सेकेंड वैक्सीनेशन के लिए, उसके बाद पंद्रह दिन और, ताकि ऐसा बोला जाता है पंद्रह दिन बाद एक अच्छी इम्यूनिटी आ जाती है। तो मैं समझता हूँ ये अभी दिसंबर नवंबर से हमारे पास थर्ड जो सेकेंड डोज है वो लगना चालू हो जाएंगे और आगे चल के संख्या कम होंगी। लेकिन अभी फिलहाल हम देख रहे हैं संख्या इतनी नहीं है। आज nagpur तीस पैंतीस लाख की पॉपुलेशन का शहर है, इसमें दस बारह पंद्रह लोग आ रहे हैं और आज हमारे एक्टिव पेशेंट देखेंगे तो सत्तर के नीचे पूरे शहर के अंदर, जो कि गवर्नमेंट ने इंस्टीट्यूशन क्वारंटाइन या हॉस्पिटल या होटल्स में रखा है, वो लोग अपने घर में नहीं है। घर में रहने से क्या होता है, अगर किसी को कोई आदत है तो वो आदत के लिए बाहर चले जाता है, उसको मजबूरी है, वो आदत उसको मजबूर करती है बाहर जाने को, तो हो सकता है वो बाहर जाके फैला रहा है। ये अभी गवर्नमेंट ने इतना अच्छा करा है, गवर्नमेंट के कंट्रोल में है। जरूर इस चीज़ के कारण कुछ टेस्टिंग का प्रमाण कम हुआ है, जो लोग घबरा रहे हैं कि हम अगर पॉजिटिव पाए गए तो हमको इंस्टीट्यूशन में ले जाएंगे या हमको होटल जाना पड़ेगा या हॉस्पिटल में रहना पड़ेगा।
क्या व्यापारी संगठन या जितने भी व्यापारी वाले हैं, क्या वो सरकार की हर बात मानते हैं? क्योंकि सरकार ने साफ साफ कहा था कि अगर कोई भी कस्टमर बिना मास्क के आए तो उसको अटेंड नहीं करना है। फिर भी ऐसे कई व्यापारी देखे गए हैं जो बिना मास्क के जब कस्टमर आते हैं तो उन्हें अटेंड करते हैं। कई दुकानों में सैनिटाइजर नहीं मिलता है। इस पर आप क्या कहना चाहोगे?
नहीं, अब दुकानों में सैनिटाइजर नहीं मिलता ऐसा नहीं है, सारी दुकानों में सैनिटाइजर है। ये जरूर कुछ परसेंट लोग ऐसा कर रहे हैं, ये मैं मानता हूँ, लेकिन ये क्या सिर्फ व्यापारी कर रहे हैं? nagpur शहर में जितने नेता आते हैं, आप उनके भाषण देख लीजिए, आप उनके नॉर्मल फोटोग्राफ्स देख लीजिए, वो सब बगैर मास्क के रहते। नेता एक लोगों का आइकॉन रहता है जो ये इम्प्लीमेंटेशन एजेंसीज को बताता है कि तुमको ये करना है। अभी कोई एक बड़ा नेता हमारे शहर में मेंबर ऑफ पार्लियामेंट आके गया, उनके पीछे हजार हजार की भीड़ थी, जबकि nagpur में परमिशन दो सौ की है, लेकिन शासन प्रशासन उनको कुछ नहीं बोलता। हमारे यहाँ अगर शादी होती है या हम कोई कार्यक्रम लेते हैं तो हमको प्रॉब्लम होती है। ये रूल सबके लिए लागू होना चाहिए। जरूर मार्केट में कुछ लोग मास्क नहीं लगाते। गवर्नमेंट ने पब्लिक को भी अवेयरनेस करना चाहिए, क्योंकि मार्केट में दुकान में दुकानदार नहीं कस्टमर बाहर से आता है और दुकानदार अपनी जवाबदारी बोलता है, उसको खुद के दुकान में फॉलो कर रहा है। लेकिन फिर भी अगर आप गवर्नमेंट ऑफिस में भी जाके देखेंगे तो वहाँ भी यही सिनेरियो है कि आप बड़े ऑफिसर के केबिन से बाहर निकल के पहला जो गवर्नमेंट ऑफिस में दिखेगा उसको देख लीजिए, बगैर मास्क के दिखेगा।
सर, क्या हम लोगों को अपने आप से कंपेयर करें? अगर लोग गलत काम करें तो क्या हम भी गलत काम करेंगे? और दूसरी बात यह कि मेरा सवाल आपसे है, व्यापारी संगठन से है। मेरा अगर अगर मैं किसी नेता को देखता हूँ कि अगर वो बिना मास्क के घूम रहा है जो भी है, तो मैं उनसे सवाल पूछूंगा। लेकिन अभी मुद्दा ये था कि ऐसे हमने कई शॉप्स देखे हैं जो बिना मास्क के, तो उनके ऊपर आप लोगों ने क्या एक्शन लिया?
हमने कई बार हमने अवेयरनेस कैंपेन चलाए नाग विदर्भ चैम्बर ऑफ कॉमर्स के तरफ से। हम समय समय पर हमने स्टिकर्स निकाले, हमने पोस्टर्स निकाले। नाग विदर्भ चैम्बर ऑफ कॉमर्स के पूरे ऑफिस बेरर्स मार्केट में राउंड मारे, कहीं पर भी मास्क नहीं था तो हमने टोके। हमारी तरफ से जितना अवेयरनेस कैंपेन होता है हम कंटिन्यूसली चला रहे हैं। हम चाहते हैं हमारे साथ साथ सरकार भी चलाए ताकि आम जनता भी उसको उतना माने।
सरकार ने भी ये कहा कि कड़क लॉकडाउन लगने के चांसेस है, जिसमें ये कहा गया है कि व्यापारियों को चार बजे तक दुकान खोलने की परमिशन मिलेगी। अगर ऐसा होता है तो व्यापारियों का क्या सोचना है? और अगर कड़क लॉकडाउन लगता है और पूरी तरह दुकानों को ताला लगा लगा दिया जाता है पंद्रह बीस दिनों के लिए, तो उस पर व्यापारी संगठन क्या कदम उठाएगा?
व्यापारी संगठन, आप थोड़ा गलत कर रहे हैं, समझ रहे हैं कि व्यापारी हमेशा विरोध कर रहा है। व्यापारी कभी विरोध नहीं कर रहा, व्यापारी समय का विरोध कर रहा है। जो पहला लॉकडाउन और दूसरा लॉकडाउन सफल क्यों हुआ कि सब लोगों ने मिलकर उसको करा, शासन प्रशासन अकेले से सफल नहीं होगा। सब लोग उसमें समझे थे क्योंकि वो समय वैसा था, हर एक को अपनी जान की चिंता थी, सब लोग वैसा करे। अगर आगे भी ये समय आएगा इस प्रकार से, थर्ड वेव भगवान ना करे कभी आ जाए, लेकिन वेव आएगा प्रॉपर जिसको बोलते हैं, जो पैंडेमिक का सिचुएशन है, ये पाँच दस पंद्रह तो आते रहेंगे, इससे डरना नहीं है, ये आएंगे, ये खत्म अभी होने वाला नहीं है जब तक हमारा वैक्सीनेशन होता नहीं है। जब प्रॉपर आएगा, हमने हमेशा सरकार को साथ दिया है, आगे भी कंधे से कंधा मिला के साथ देंगे। हमारी जो सामाजिक दायित्व है हम उसको भी पूरी तरह से निर्वाह करेंगे, हम उससे पीछे नहीं हटेंगे। लेकिन वो समय उस प्रकार से होना चाहिए और वो समय की वो समय की मांग या वो समय की जरूरत होना चाहिए।
अगर अभी जो दो दिन बाद नियमावली आने वाली है उसमें लॉकडाउन लग जाता है तो क्या करेगा व्यापारी संगठन?
मैं मेरे माननीय पालक मंत्री नितिन राउत जी, मुझे पूरा भरोसा है वो ऐसा कदम नहीं उठाएंगे। हमारी collector madam Vimla R madam, मुझे उन पर भी भरोसा है। हमारे म्युनिसिपल कमिश्नर राधाकृष्ण बीजी भी भरोसा है कि वो ऐसा किसी भी कदम से गैरवाजबी समय पे गैरवाजबी कदम नहीं उठाएंगे और व्यापारियों का अहित नहीं चाहेंगे।
तो अभी ये कहने का मतलब है कि व्यापारी बिल्कुल तैयार नहीं है लॉकडाउन के लिए, क्योंकि जिस तरह आप कह रहे हो कि लॉकडाउन नहीं लगना चाहिए, तो इसका मतलब यह है कि व्यापारी तैयार नहीं है इस लॉकडाउन के लिए।
बिल्कुल व्यापारी अभी लॉकडाउन के लिए तैयार नहीं है, क्योंकि हमें ऐसा लगता है अभी इसकी ज़रूरत नहीं है और मेन चीज़ आप देखेंगे कि कल विजय वडेट्टीवार साहब ने एक अलग स्टेटमेंट दिया, राजेश टोपे साहब का अलग स्टेटमेंट है। ये तीनों के स्टेटमेंट, एक आदमी बोलता है अभी ज़रूरत ही नहीं है, कोई बोलता है अभी त्यौहार आ रहा है तो त्यौहार में नियमावली पालो का पालन करिए, बाकी रिस्ट्रिक्शंस की ज़रूरत नहीं है। तो मेरे को ऐसा लगता है कहीं ना कहीं सरकार में भी आपस में समन्वय नहीं है, समझ में नहीं आता इसमें।
समझ में। अच्छा, ये बताइए कि जैसे हमने महाल एरिया देखा है, बर्डी एरिया देखा है, ऐसे हमने बहुत बार देखा है कि वहाँ बहुत हद से ज़्यादा भीड़ बढ़ जाती है, हद से ज़्यादा लोग corona के जो नियम होते हैं उसका उल्लंघन करते हैं। आज तक उन पर कोई एक्शन नहीं हुआ, क्योंकि जब से लॉकडाउन पूरी तरह खुला है वहाँ पे धड़ल्ले से भीड़ चालू है, धड़ल्ले से बिजनेस चालू है, लेकिन नियमों का उल्लंघन लगातार हो रहा है। और विदर्भ नाग चैम्बर का कोई भी व्यक्ति या कोई भी व्यापारी संगठन के संगठन के व्यक्ति ने वहाँ पर कोई रोक टोक नहीं लगाई या कोई ऐसी चीज़ नहीं की जिससे बाकी लोग सारे नियमों को फॉलो करें।
आपका ये मानना गलत है कि नाग विदर्भ चैम्बर ऑफ कॉमर्स के किसी ने भी ऐसा नहीं करा। मैं आपको पहले ही बताया, हम समय समय पे मार्केट्स में जा रहे हैं और हम नियमावली पालन करने के लिए हमारे लोगों को प्रेरित कर रहे हैं। हमने माननीय महापौर के द्वारा एक स्टिकर भी लॉन्च करा, एक पोस्टर भी लॉन्च करा जो हमने दुकानों पे लगवाया है। जहाँ तक कोविड ये मेन रोड की भीड़ की बात है, सीताबर्डी मैं आए दिन देखता हूँ कोई ना कोई वहाँ का फोटो खींचता है और छाप देता है, एक वो उदाहरण सा बन गया है। लेकिन वो प्रॉब्लम सॉल्व करना गवर्नमेंट के हाथ में तुरंत है, वो कर सकते हैं। Because of Covid आज हमने उनको सजेस्ट करा है कि जो ईटन एटी मॉल के बाजू का रोड है जो अभी यूज में नहीं आ रहा है, जहाँ से बस पार्किंग कर रहे हैं, यहाँ के हॉकर्स को आप वहाँ रिहैब करिए ताकि उनका बड़ी मेन रोड का चाम भी खत्म नहीं होगा, उनके कस्टमर्स बाजू की बाजू में आ जाएंगे और वो सिस्टमेटिक हो जाएंगे।
यूज
जरूरत पड़ेगी तो एक आधा लेन और निकाल दीजिए वहाँ पर, या तो आज कारपोरेशन के इतने मैदान है उसमें आप उनको रिहैब करिए ताकि बड़ी मेन रोड फ्री हो, क्योंकि हम दुकानों को तो उठा के लेके नहीं जा सकते, दुकानें एस्टैब्लिश्ड है तो जा सकते हॉकर्स।
नहीं जा सकता,
तो प्रॉब्लम गवर्नमेंट सॉल्व कर सकती है अगर करना चाहे तो। लेकिन स्मार्ट सिटी के नाम पर अभी उनने ये बात रखा था वहाँ लेके जाने की, और बाद में ये डिसाइड कर दिया कि हॉकर्स मेन रोड के सेंटर में बैठेंगे। लेकिन होगा क्या, सेंटर में भी बैठ जाएंगे और जो आज बैठे थे वो भी बैठे रहेंगे। और किसी भी प्रकार से मार्केट में दुकान में बैठना मेरी जवाबदारी है, लेकिन जब इस प्रकार की पेंडेमिक सिचुएशन है तो शासन प्रशासन ने मार्केट में भीड़ कंट्रोल करने के लिए अपने लोग वहां रखना चाहिए। आप देखिए, जब चार बजे का समय था तो हमारे कॉर्पोरेशन के एन डी एस की टीम चार बजे मार्केट में निकल जाती थी और चालान वालान सब करती थी। आज चार बजे का समय नहीं, आज दस बजे का है, लेकिन वही एन डी एस की टीम मार्केट में जाकर लोगों को बोलती क्यों नहीं है? पिछले डेढ़ महीने से आप देखा जाएगा कि किसी ने भी इम्पोज नहीं करा कोई भी एजेंसीज ने कि मास्क लगाओ आप। हम हमारी तरफ से बोल रहे हैं, अगर गवर्नमेंट हमारे लोग लीनिएंट है, nagpur की जन, जनता थोड़ा अपने आप को फ्री समझ रही है, तो शासन प्रशासन में बैठे हुए लोग भी कोविड को अभी इतना सीरियसली ले नहीं रहे, मैं ऐसा समझता हूँ।
ठीक है, जाने से पहले आप आ, क्या कहना चाहोगे nagpur के जितने व्यापारी हैं उनसे और माननीय नितिन जी राउत से क्या कहना चाहोगे?
मैं सबसे पहले हमारे माननीय नितिन जी राउत से कहना चाहूँगा, कलेक्टर मैडम से, म्युनिसिपल कमिश्नर, सी पी sir, सबसे कहना चाहूँगा, sir Nagpur Vidarbha chamber of commerce हमेशा से आपके साथ है। जब समय था हमने आपका साथ दिया, आगे भी कभी भगवान ना करे ऐसा समय है हम आपके साथ रहेंगे और कोविड की रोकथाम के लिए हर संभव मदद हम आपको करेंगे। मैं आम जनता से भी निवेदन करता हूँ कि मेरे बाजारों में उपलब्ध बहुत माल है, एक आदमी आइए, जितना आदमी की जरूरत है उतना आइए, बाजारों में अननेसेसरी भीड़ ना करे। मैं मेरे दुकानदार भाइयों से निवेदन करता हूँ कि कोविड बिहेवियर जो गवर्नमेंट के दिए गए दिशा निर्देश है उसका पुरजोर तरीके से पालन कर लिए। ये हमारे लिए सबसे अच्छा है, क्योंकि अगर थर्ड वेव आती है तो अगेन हम लोग इफेक्टेड होंगे। तो थर्ड वेव को रोकने के लिए हमको शासन प्रशासन का पूरा मदद करना है। धन्यवाद।
फिलहाल लॉकडाउन लगेगा या नहीं लगेगा, कड़क रूल आएंगे या नहीं आएंगे, ये बहुत बड़ा सवाल हम सबके सामने मौजूद है। ये तो कुछ ही दिन में इसके सारे सवालों के जवाब मिल जाएंगे। आप देखते रहिए I N B C N news, सच दिखाए बिना छुपाए।